Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, अगर आपके पास B S six fuel injected bike या scooter है या फिर आप खरीदने वाले हो तो इन गाड़ियों से जुड़ी हुई कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें बहुत ही शॉर्ट में मैं आपको बताने वाला हूं। बेसिकली मैं चार पार्ट्स की बात करने वाला हूं। नंबर वन है Fuel Injector, नंबर टू है fuel pump and motor, number three है ECU यानी कि Engine Control Unit, और नंबर फोर है Sensors. और अभी के टाइम पे टू व्हीलर्स में बहुत सारे अलग अलग Sensors को यूज किया जाता है, जैसे कि engine temperature sensor, oxygen sensor, mass air flow sensor, throttle position sensor, crank shaft position sensor, cam shaft position sensor, ABS sensor, kick stand sensor. और इन चार पार्ट्स के बाद मैं इस वीडियो में स्पेशली इसलिए कर रहा हूं क्योंकि पिछले कुछ समय मैंने देखा कि बहुत सारे अलग-अलग लोगों का मेरे यूट्यूब वीडियोस में कमेंट आया और वो ये कह रहे हैं कि उनका जो B S six fuel injected bike या scooter है उनका या तो जो फ्यूल पंप है वो खराब हो गया जिसकी वजह से इंजन स्टार्ट नहीं हो रहा, या फिर ECU में मैल फंक्शन हो गया जिसकी वजह से Bike या Scooter का परफॉर्मेंस, माइलेज, पावर आउटपुट ये सब डाउन हो गया। बहुत से लोग Fuel Injector की शिकायत कर और बहुत सारे लोग जो अलग-अलग Sensors हैं इनके बारे में बता रहे हैं कि इनमें एरर कोड आ गया जिनसे गाड़ियों में अलग-अलग तरह के प्रॉब्लम सामने आ रहे हैं। और दिक्कत की बात यह है कि इनमें से मोस्टली जो पार्ट्स है वो कम से कम जो टू व्हीलर्स है उनमें नए, और चूंकि यहाँ पे एक के बाद एक अलग-अलग कंपनीज के अलग-अलग मॉडल के गाड़ियों में इन पार्ट्स के खराब होने का शिकायत आ रहा, तो दिक्कत ये सामने आ रही है कि जब बहुत सारे लोग अपनी गाड़ियों को लेकर, अपने Bike या Scooter को लेकर सर्विस सेंटर जा रहे हैं इन पार्ट्स को चेंज कराने के लिए, इन पार्ट्स को ठीक कराने के लिए, तो दिक्कत ये हो रहा है कि बहुत सारे सर्विस सेंटर वाले जो कस्टमर है उनसे इन चीजों को चेंज करने के पैसे ले रहे हैं, जो कि बिल्कुल गलत हो रहा है। और ये वीडियो बेसिकली एक अवेयरनेस वाला ही वीडियो है। मैं आपको बताना चाहूंगा कि जिन पार्ट्स के मैंने आपको नाम बताई ये सारे पार्ट्स अंडर Warranty वाले पार्ट्स हैं, और अगर ये पार्ट खराब होते हैं तो सर्विस सेंटर के द्वारा इन्हें फ्री में चेंज करना चाहिए। ये नियम है, ये सभी ऑटोमोबाइल कंपनी जो टू व्हीलर्स है उनका नियम है। और अगर आपसे इनके लिए पैसा लिया जा रहा तो गलत लिया जा रहा, और अगर आप इन पार्ट्स को चेंज करने के पैसे दे रहे हो तो आप गलती कर रहे हो। सारे Warranty वाले पार्ट्स, ये सारे पार्ट्स फ्री में चेंज होना चाहिए। मैं खुद का आपको एग्जांपल बताता हूं। मेरे bike BMW G three ten R का जो फ्यूल पंप का मोटर है वो खराब हो गया था, जिसके वजह से इंजन स्टार्ट नहीं हो रहा था। मैंने उस पार्ट को चेंज कराया, अंडर Warranty मैंने चेंज कराया है। और मैं आपको बताना चाहूंगा कि इसके लिए मैंने एक रुपए भी नहीं दिए, करीब नौ हजार रुपए का बिल बना था। और जो एक और फ्यूल पंप वाला शिकायत आता उसके ऊपर मैंने डिटेल वीडियो बनाया था, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और मैं आपको साथ में यह भी बताना चाहूंगा कि Warranty के पार्ट्स को तो आपको पैसे नहीं देने हैं, इसके अलावा Warranty का जो भी काम होता है उसका लेबर चार्ज भी नहीं देना है। कई बार सर्विस सेंटर वाले जो क्या करते हैं वो लोगों को बेवकूफ बनाते हैं। वो कहते हैं कि देखो सर मैंने आपको पाँच हज़ार का, दस हज़ार का, पंद्रह हज़ार का पार्ट्स तो चेंज कर दिया, जस्ट आपको एक हज़ार रुपये या पंद्रह सौ अठारह सौ रुपये लेबर चार्ज देने होंगे। और लोग ये सोचते हैं कि चलो भाई पार्ट्स का तो पैसा नहीं लगाना, लेबर दे देते हैं। आपको लेबर चार्ज भी नहीं देना है, Warranty के काम का सारा काम फ्री में होता है।
आपको Warranty के पार्ट्स का भी पैसा नहीं देना है और लेबर चार्ज भी नहीं देना है। यहाँ पे मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि चूंकि हमारे जो Bikes वगैरह होते हैं वो बहुत सारे छोटे बड़े पार्ट्स से मिलकर बने हुए होते हैं, तो यहाँ पे बहुत से लोगों को कंफ्यूजन होता है कि कौन सा पार्ट Warranty में आता है, कौन सा पार्ट Warranty में नहीं आता है। तो इसके ऊपर मैंने डिटेल वीडियो बनाया है, इस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ से आप समझ सकते हो कि Bike के कौन से पार्ट्स Warranty वाले कैटेगरी के होते हैं और कौन से जो है वो Warranty के बाहर के होते हैं। तो फ्रेंड्स, चाहे जानकारी छोटी हो बड़ी हो उससे फर्क नहीं पड़ता, जानकारी सही सही होने जरूरी है। और यही मैं कोशिश करता हूं अपने वीडियोस के जरिए कि छोटी छोटी जानकारी भी आपके साथ शेयर करूं। उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.